शासन की मंशा अनुसार jabalpur में लाइफ मिशन के तहत वन कर्मचारियों ने स्‍वच्‍छता अभियान शुरू कर दिया है। आपको बता दें, सभी वन कर्मचारियों ने सुबह सुबह अपने हाथों में झाड़ उठाकर साफ सफाई शुरू की। इसके पहले सभी वन कर्मचारी ने jabalpur के वन क्षेत्र को साफ सुथरा और पर्यावरण को बचाए रखने की शपथ ली। इधर कंटगा स्थित वन विभाग के सर्किट हाउस से शुरू किया गया यह लाइफ मिशन अभियान 5 जून पर्यावरण दिवस तक लगातार सुबह से लेकर शाम तक अलग अलग क्षेत्रों में जारी रहेगा। इधर इस अभियान में कर्मचारी तो अपने हाथों में झाड़ उठाकर साफ सफाई कर रहे थे, लेकिन जो बड़े अधिकारी हैं वो अपने दफ्तरों और घरों में लगे एसी की हवा खा रहे थे, क्योंकि इस मिशन लाइफ अभियान में वन विभाग का एक भी अधिकारी मौजूद नहीं था, जिसको लेकर वन कर्मचारी संघ में इस बात का आक्रोश भी नजर आ रहा था और उनका कहना था कि इस मिशन लाइफ में सिर्फ कर्मचारियों को ही क्यों लगाया गया है, क्या इस मिशन में अधिकारियों की आवश्यकता नहीं थी?
देखिए, हम लोगों का मिशन लाइफ के तहत आम लोगों को केवल उस चीज़ों से जोड़ना है जिससे उनकी ज़िंदगी में बेहतर परिणाम मिल सकें। उसके तहत साफ़ सफाई करेंगे, उसके तहत जल स्रोतों का शुद्धिकरण करेंगे, उसके तहत वन क्षेत्रों में पौधरोपण करेंगे। आम व्यक्ति को पौधरोपण से जोड़ा जाएगा ताकि पर्यावरण का संतुलन बना रहे। शासन की इस मंशा का अब मैं वन कर्मचारी संघ का महामंत्री होने के नाते स्वागत करता हूँ, मगर हमको पूरे वन कर्मचारियों में एक आक्रोश ये है कि केवल कर्मचारियों को इस मिशन से जोड़ा गया, अधिकारियों को इससे वंचित रखा गया, दूर रखा गया। तो संघ ये मांग करता है कि क्या अधिकारियों को मिशन लाइफ की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कर्मचारी तो बढ़ चढ़ के इसमें भाग ले रहे हैं, अधिकारी कहीं भी, मैं, मैं अपने अगर वन विभाग की बात करूं तो अधिकारी कहीं भी इस मिशन में उपस्थित नहीं रहते हैं, जबकि अगर वो उपस्थित रहें तो इसके बेहतर से बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। हम लोग तो अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं। आज सुबह आठ बजे से लगे हैं, शाम पाँच बजे तक यही काम करेंगे। जहाँ भी गंदगी दिखेगी वहाँ सफाई करेंगे, वन, वन क्षेत्रों में वृक्षारोपण करेंगे, लोगों को जागरूक करेंगे और कोशिश करेंगे कि पर्यावरण सुधरे। मगर परिणाम कितने बेहतर मिलते हैं अधिकारियों की अनुपस्थिति में, ये एक प्रश्न है।
सबसे पहले सुबह सभी समस्त स्टाफ को सूचित किया गया है कि आप लोग कटंगा रेस्ट हाउस पहुँचे। तो कटंगा रेस्ट हाउस में मेरा सारा स्टाफ पहुँचने के बाद यहाँ बाकायदा सफाई चालू की गई। सफाई के बाद कचरा जहाँ तहाँ पड़ा तो कचरा उठाया गया और इसके बाद कचरे को वहाँ से उठा के एक जगह डंप किया गया है। और इस मिशन में मैं यही उम्मीद करता हूँ कि जैसे पर्यावरण में पानी बचाओ, अनावश्यक पानी मत फेंकें, इसका विशेष ध्यान रखें आदमी। ये और इसके बाद जैसे हमारा कार्यक्रम संपन्न हुआ तो शासन द्वारा दिए गए शपथ ग्रहण, शपथ पत्र का वाचन करके शपथ समस्त कर्मचारियों शपथ ग्रहण कराया गया।
आपका नाम?
दशरथ सिंह ठाकुर, उप वन क्षेत्रपाल परिक्षेत्र सहायक jabalpur.